मित्रों, क्या एक पत्ता आपको स्वास्थ्य से संबंधित अनेक लाभ दे सकता है? जी हां, बिल्कुल एक ऐसा पत्ता है जो आपके लिए वरदान है और वह पत्ता है सीताफल की पत्तियां। इस वीडियो में हम सीताफल की पत्तियों के चमत्कारिक लाभ जानेंगे और यह भी जानेंगे कि किस तरह से हम इस पत्ते का प्रयोग करेंगे ताकि हमें इसका पूरा और अच्छे से लाभ मिल पाए। और मित्रों, आपको एक ऐसा पत्ता भी बताएंगे, सिर्फ एक बार खाने के बाद जीवन में आपका सिर दर्द कभी नहीं होगा। सर दर्द की समस्या से जीवन भर के लिए मुक्ति पा जाएंगे। दोस्तों, आप दूसरी दूसरी वीडियो देखते हो अपने स्वास्थ्य के लिए, आज इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, आपको इस वीडियो से बहुत ही अच्छा लाभ प्राप्त होगा। इसीलिए आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि यह आपके स्वास्थ्य से संबंधित है और यह वीडियो आपके जीवन को पूरी तरह प्रभावित करने वाला है। मित्रों, वीडियो शुरू करें उससे पहले हनुमान जी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय जय हनुमान अवश्य लिखें, ताकि हनुमान जी का आशीर्वाद सदा आपके ऊपर बना रहे। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मित्रों, आचार्य गुरु जी कहते हैं कि जिनका स्वास्थ्य ठीक है, मान लो उनका सब कुछ ठीक है। इसीलिए वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने करीबी मित्रों में शेयर करें, अपने परिवार वालों के साथ शेयर करें, ताकि इस वीडियो का लाभ सभी व्यक्ति उठा सके। मित्रों, आइए जानते हैं इस प्रसंग के माध्यम से। एक बार एक आचार्य गुरु अपने सभी शिष्यों को प्रकृति में मौजूद पेड़ के पत्तों के बारे में बता रहे थे। वह बता रहे थे कि हमारी प्रकृति में बहुत सारे पेड़ हैं और उन पेड़ों में से बहुत सारे पेड़ों के पत्ते हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभकारी है। उन्हीं पेड़ों के पत्तों में से एक पत्ता है सीताफल की पत्तियां, जो इस प्रकृति में मानव जाति के स्वास्थ्य के लिए वरदान है। जितनी फायदेमंद सीताफल होता है, उससे भी ज्यादा फायदेमंद उसकी पत्तियां होती हैं। मित्रों, एक सीताफल की पत्तियों में हमारे स्वास्थ्य से संबंधित बहुत सारे राज और फायदे छिपे होते हैं। आयुर्वेद के अनुसार यह एक पत्ता ही आपके शरीर की 80% खतरनाक बीमारियों को दूर कर देता है। मित्रों, इसके बाद आचार्य गुरु अपने सभी शिष्यों को कहते हैं कि इसका पहला फायदा है कि यह आपकी ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। अगर आप डायबिटीज मरीज हैं तो आपको सीताफल की पत्तियां जरूर खाने चाहिए, क्योंकि सीताफल की पत्तियां में कुछ ऐसे कंपाउंड होते हैं जो आपके ब्लड शुगर के ऑन ऑब्जर्वेशन को कम कर देते हैं। जो शुगर हम खाते हैं उसको नॉर्मल करने का काम यह सीताफल की पत्तियां करती हैं, जिससे वह शुगर हमारे शरीर को ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा पाती है और हमारा ब्लड शुगर नॉर्मल रहता है।
मित्रों, इसके बाद वह आचार्य गुरु सीताफल की पत्तियों का दूसरा फायदा बताते हुए कहते हैं कि इसका दूसरा फायदा यह है कि यह आपके वजन को घटाने में मदद करता है, क्योंकि सीताफल की पत्तियों में कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं जो आपके वजन को कम करने में सहायता करते हैं। सीताफल की पत्तियां आपके शरीर की कैलोरी को बर्न करते हैं और वैसे भी सीताफल की पत्तियां आपके ब्लड शुगर को कंट्रोल तो करते ही हैं, तो ऐसे में आपके वजन को कम करने में यह बहुत ही लाभदायक है। और सीताफल की पत्तियों में फाइबर की भरपूर मात्रा होती है। यह फाइबर आपके शरीर में कॉम्प्लेक्स स्टार्च नहीं बनने देता है, जिससे वजन कम करने में मदद मिलती है। मित्रों, इसके बाद वह गुरु अपने शिष्यों को तीसरा फायदा बताते हुए कहते हैं कि सीताफल की पत्तियां आपके कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल में रखते हैं। अगर कोई इंसान सीताफल के पत्तों काढ़ा पीता है तो उसका अच्छा कोलेस्ट्रॉल तो वैसा का वैसा रहेगा, लेकिन उसका जो खराब कोलेस्ट्रॉल होता है, जिसकी वजह से हमारे खून में चर्बी भी जम जाती है, उस चर्बी को कम करता है। जितनी भी दिल से संबंधित बीमारियां होती हैं वह इसी बुरे कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने के कारण होती है। तो अगर आप सीताफल के पत्ते का प्रयोग करते हैं तो आपको कभी भी दिल का दौरा नहीं पड़ेगा, उसकी संभावना बिल्कुल कम हो जाएगी। आपको बता दें कि सीताफल के पत्तों में विटामिन ए और विटामिन सी पाया जाता है। आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए सीताफल के पत्ते फायदेमंद होते हैं। इसके अलावा इन पत्तों की मदद से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में भी मदद मिलती है। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सीताफल के पत्तों से बनने वाले काढ़े का सेवन करें। ये काढ़ा आपको मौसमी बीमारियों से भी बचाएगा। काढ़ा बनाने के लिए सीताफल के पत्तों को पानी के साथ उबाल लें। जब पानी के साथ पत्तों का अर्क मिल जाए तो उसे छानकर नींबू व शहद मिलाकर पी लें। इसके बाद मित्रों, वह आचार्य गुरु इसका चौथा फायदा बताते हुए कहते हैं कि यह आपकी पाचन क्रिया को मजबूत बनाता है। अगर आप नियमित सुबह खाली पेट सीताफल के पत्ते चबाते हैं या इसका काढ़ा बनाकर पीते हैं तो ऐसा करने से यह आपकी पाचन क्रिया को मजबूत करेगा ही करेगा। साथ ही साथ यह आपके पेट से संबंधित बहुत सारी बीमारियां जैसे गैस बनना, एसिडिटी या आईबीडी में यह सीताफल के पत्ते आपको बहुत ही ज्यादा फायदा देंगे। इसके बाद आचार्य गुरु इसका पांचवां फायदा बताते हुए कहते हैं कि मित्रों, यह आपकी मुंह की हेल्थ के लिए भी बहुत बढ़िया है। अगर आपको बार बार छाले होते हैं या फिर आपके दांतों में दर्द रहता है या फिर आपके मसूड़ों में सूजन रहती है जिससे आपको खान खाने में समस्या होती है, तो इन सभी समस्याओं में आपको सीताफल के पत्तों का इस्तेमाल करना चाहिए।
अगर आपको इस तरह से अपने मुंह की समस्याओं के लिए सीताफल के पत्ते इस्तेमाल करने हैं तो इसके लिए आपको एक गिलास पानी में एक से दो सीताफल के पत्ते लेने हैं और मित्रों, उन पत्ते को अच्छे से उबाल लेना है और फिर उस पानी से आपको अच्छे से कुल्ला या फिर गरारे करने हैं। इससे आपका दांत का दर्द भी ठीक होगा और आपके मुंह की जो हेल्थ है वह भी अच्छी बनी रहेगी और मित्रों, आपके मुंह के छालों की समस्या भी बहुत जल्दी ही ठीक होना शुरू हो जाएगी। इसके बाद आचार्य गुरु अपने शिष्यों को छठा फायदा बताते हुए कहते हैं कि यह आपकी स्किन के लिए बहुत ही फायदेमंद है। यह आपकी स्क्रीन के लिए एक अमृत बाण की तरह कार्य करता है। अगर आपको कील मुंहासों की समस्या रहती है या फिर काले धब्बों की समस्या रहती है तो ऐसी समस्या में आप सीताफल के पत्ते का इस्तेमाल कर सकते हैं। मित्रों, सीताफल के पत्ते में कुछ ऐसे एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो आपके शरीर में मुंहासे पैदा करने वाले बैक्टीरिया को नष्ट करता है और आपकी स्किन टोन को इंप्रूव करता है और आपकी स्किन से संबंधित समस्याओं को कम करने का काम करता है। अगर आप इन सीताफल के पत्तों को स्किन पर महीने में दो बार इस्तेमाल करते हो तो स्किन संबंधी सारी समस्या समाप्त हो जाती है। तो इसके लिए आपको चार से पांच सीताफल के पत्ते अच्छे से पीसकर अपने चेहरे पर लगा लेना है। अगर आपको डार्क स्पॉट या फिर पिंपल हैं तो आप सिर्फ यह पेस्ट अपने डार्क स्पॉट और पिंपल पर लगाएं और 15 से 20 मिनट के लिए इसे छोड़ दें और इसके बाद आपको ताजा पानी से अपने मुंह को धो लेना है। मित्रों, अगर आप दिन में दो या तीन बार अपने मुंह को इस तरह से धो लेते हैं तो आपके एक्ने और डार्क स्पॉट भी धीरे धीरे कम होने लगेंगे। इसके बाद आचार्य गुरुजी अपने शिष्यों को कहते हैं कि इसके अलावा भी बहुत सारे फायदे आपको सीताफल के पत्तों से मिलते हैं, जैसे कि सीताफल के पत्ते से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी भी कम हो जाती है। अगर आपके शरीर पर कोई जख्म है तो आप सीताफल के पत्ते को एंटीसेप्टिक के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मित्रों, अगर किसी को डेंगू हो जाता है और उसकी प्लेटें डाउन हो जाती है तो सीताफल के पत्ते उन प्लेटों को कंट्रोल भी करते हैं और उन्हें बढ़ाते भी है। तो ऐसी समस्या में आपको सीताफल के पत्तों का काढ़ा बनाकर पीना चाहिए। सीताफल के पत्ते आपके स्पर्म काउंट को इंक्रीज करते हैं। आपको सीताफल के पत्ते एलर्जी से भी बचाते हैं। आपको किसी भी तरह की एलर्जी हो, उन सभी में आप आपको सीताफल के पत्ते बहुत लाभ देते हैं। मित्रों, इसके बाद आचार्य गुरुजी अपने शिष्यों को कहते हैं कि आप यह जानते हैं कि आपको सीताफल के पत्तों को इस्तेमाल कैसे करना है।
वैसे तो मैंने आपको बता दिया है कि मुंह के लिए आपको किस तरह से इसका इस्तेमाल करना है, आपको स्किन के लिए किस तरह से इसका इस्तेमाल करना है और दांतों के लिए किस तरह से इस्तेमाल करना है। लेकिन मित्रों, इसके अलावा आपको सीताफल के पत्तों के और भी लाभ लेने के लिए उसका काढ़ा बनाकर उसका इस्तेमाल करना है। या फिर मित्रों, आप इसके पत्तों को ऐसे भी चबा सकते हैं। चबाने के लिए आपको दो ताजे पत्ते लेने हैं और उनको धो लेना है, इसके बाद उनको चबाना है, तो ऐसे में आपको इसके बहुत ही अच्छे फायदे मिलेंगे। मित्रों, इसका काढ़ा बनाने के लिए आपको तीन से चार पत्ते तोड़ने हैं और उनको धो लेना है। इसके बाद उन्हें हाथ से थोड़ा थोड़ा तोड़ मरोड़ कर कुचल लेना है और एक गिलास पानी में इन पत्तों को उबाल लेना है और इसको तब तक उबाल लेना है जब तक यह पानी जो है वह आधा न रह जाए, यानी आपको इसको खूब उबालना है। उबालने के बाद इसको छानकर एक गिलास में निकाल लेना है और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देना है, आपको ज्यादा गर्म नहीं पीना है। जब यह नॉर्मल हो जाए तो इसमें आपको आधा नींबू रस निचोड़कर और मित्रों आपको एक चम्मच शहद मिलाना है। लेकिन मित्रों, सबसे जरूरी बात, अगर आपको डायबिटिक नहीं है तो शहद मिला सकते हैं। यदि आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो आप इसमें शहद नहीं मिला सकते। इस काढ़े को आप दिन में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। मित्रों, इसको आप खाली पेट भी पी सकते हैं या फिर सुबह के नाश्ते के बाद भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप दो बार इसका इस्तेमाल करते हैं तो आप इसको शाम में भी प्रयोग में ले सकते हैं। मित्रों, इसके बाद आचार्य गुरुजी कहते हैं कि शिष्यों, यह सीताफल के पत्तों का काढ़ा आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया है। सीताफल में काफी मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो पाचन को दुरुस्त रखता है, जिससे गैस और एसिडिटी की समस्या नहीं होती है। इसके साथ ही इसमें टैनिन नाम का एंजाइम भी होता है जो लूज मोशन को कंट्रोल करता है। सीताफल की पत्तियों का जूस पेट के लिए फायदेमंद होता है। मित्रों, सीताफल की पत्तियों में विटामिन सी पाया जाता है जो स्किन को कई समस्याओं जैसे एक्ने, मुंहासे, स्किन पिगमेंटेशन, दाग धब्बे आदि से छुटकारा दिलाता है। वहीं इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण भी पाए जाते हैं जो एक्ने को फैलने से रोकते हैं। सीताफल के पत्तों में पोटेशियम और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। उच्च रक्तचाप यानी हाई बीपी की समस्या को कम करने के लिए इन पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सीताफल के पत्तों का सेवन करने से शरीर में ऊर्जा भी बढ़ती है। सीताफल के पत्तों का इस्तेमाल करने के लिए पत्तों को उबालें और चाय पत्तियों के साथ इसे मिलाकर चाय तैयार करें।
मिश्रण में अदरक और नींबू मिला सकते हैं। दिन में एक कप चाय पिएं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे पत्ते हैं जो आपके स्वास्थ्य के लिए बेहद ही लाभकारी है। इसके अलावा आप नीम के पत्तों का भी प्रयोग कर सकते हैं, जो मित्रों आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा है। आंवला एक ऐसा पेड़ है जिसकी पत्तियां और और बीज औषधि का काम करते हैं। आपको बता दें कि नीम की पत्तियों को आयुर्वेद में काफी फायदेमंद माना गया है और इसकी पत्तियों का इस्तेमाल तरह-तरह की समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं जो सूजन, जलन और खुजली को कम करते हैं। नीम की पत्तियों में फंस, वायरस और बैक्टीरिया से लड़ने की क्षमता होती है और यह अपने एंटी कैंसर गुणों के लिए भी जाना जाता है। मित्रों, नीम की पत्तियों से त्वचा और बालों से जुड़ी समस्याएं भी दूर होती हैं। और हां, अगर आप मधुमेह है या फिर डायबिटीज रोगी है तो भी नीम की पत्तियों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। मसूढ़ों की सूजन को कम करने में भी नीम की पत्तियां फायदेमंद होती हैं। अगर मित्रों आप इसका इस्तेमाल रोज सुबह चबा चबा कर कर सकते हैं तो नीम की पत्तियां मुंह की दुर्गंध को भी दूर करती हैं। आयुर्वेदिक जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और यदि आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय जय बजरंगबली अवश्य लिखें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।